नमस्कार दोस्तों, जब पेशेंट्स penile implant surgery के बारे में सोच रहे होते हैं तो उनके मन में हज़ारों क्वेश्चंस आते हैं कि पेनाइल इम्प्लांट के बाद उनकी लाइफ कैसी होएगी। मैं Dr Ashish Sabharwal, urologist और men's health expert, New Delhi India से बोल रहा हूँ। मैं इन क्वेश्चंस के बारे में एक वीडियो सीरीज़ बना रहा हूँ। इस सीरीज़ में जो वीडियोज़ हैं वो इन सारे क्वेश्चंस को एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा क्वेश्चन है, क्या हम penile implant के बाद एमआरआई करा सकते हैं? तो देखिए, एमआरआई में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं जिससे हम बॉडी के अंदर स्कैन करके बॉडी के डिफरेंट टिश्यूज़ को देखते हैं। अगर किसी को गर्दन की प्रॉब्लम है, हेड की प्रॉब्लम है, छाती की प्रॉब्लम है, शोल्डर की प्रॉब्लम है, इन सब प्रॉब्लम्स के लिए जो चेस्ट का एमआरआई होता है या नेक का एमआरआई होता है वो सब penile implant जहाँ लगा होता है उससे दूर होता है। तो ये वाले एमआरआई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। कई पेशेंट्स को हिप बोन या पेल्विस जहाँ पे इम्प्लांट लगा होता है वहाँ का एमआरआई करना होता है, तो वो जब करते हैं तो उसमें penile implant दिखता है। तो आपको समझना चाहिए कि अगर आप पेल्विस एमआरआई कर रहे हैं और आपने अपने पार्टनर को कभी बताया नहीं है कि आपने इम्प्लांट कराया हुआ है, तो जब वो एमआरआई की रिपोर्ट देखेगा तो पार्टनर को पता चल जाएगा कि आपने इम्प्लांट कराया हुआ है। तो ये आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात, एमआरआई करने से पहले आप अपने टेक्नीशियन को या डॉक्टर को बताइए कि आपने इम्प्लांट कराया हुआ है, ताकि जब वो उस एरिया की एमआरआई करेंगे तो एक नॉर्मल एमआरआई से थोड़ी डिफरेंट होती है, जिसमें वो ऐसी सेटिंग करेंगे जिससे एमआरआई में इम्प्लांट की वजह से कोई शेडोज़, कोई आर्टिफैक्ट्स ये सब नहीं आए, ताकि क्लियर इमेज आएगी। तो अगर आप पहले से बता के रखेंगे अपने टेक्नीशियन को तो वो सेटिंग्स कर लेंगे और आपकी इमेज जो है क्लियर आएगी। तो किसी भी बॉडी पार्ट के एमआरआई कराने में इम्प्लांट के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर आपको भी कोई life after penile implant surgery के बारे में क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए और मैं आगे वाले वीडियोस में उनको डिटेल में डिस्कस करूंगा। अगर आपको penile implant surgery करानी है और आप मेरे को कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे को ईमेल कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस और WhatsApp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।